जय हिंद दोस्तों, master ji info YouTube channel पर मैं भवेश कुमार आप सबों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, बिहार दरोगा की सबसे बड़ी वैकेंसी आने वाली है, उसके लिए हम लोगों ने स्टार्ट किया है Gyan Bindu ji s academy द्वारा जो पेड प्रैक्टिस सेट चलाया जाता है दोस्तों, उसका प्रैक्टिस सेट। तो अभी तक आप लोगों ने प्रैक्टिस सेट वन से लेकर सेवन तक देख लिया है। अगर आपने नहीं देखा है दोस्तों तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दिया गया है, एक बार जाकर आप जरूर देख लें। आज हम लोग Gyan Bindu ji s academy का बिहार दरोगा का प्रैक्टिस सेट नंबर आठ करने वाले हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों फुल डिस्कशन होने वाला है, टोटल सौ नंबर का यह प्रैक्टिस सेट होगा। पहला नंबर प्रश्न है, अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो अकबर का राज्याभिषेक कालानौर में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा? तो मुगल काल का स्वर्ण युग किसने कहा? तो ए एल श्रीवास्तव इतिहासकार ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न है, औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजित किया था यानी कि जीता था, वह कौन-कौन से हैं? तो वह हो जाएंगे बीजापुर और गोलकुंडा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न है, मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि थी? तो किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि थी? तो जहांगीर के शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। अगला नंबर प्रश्न है, शाहजहां के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों पीटर मुडी। कौन थे दोस्तों? पीटर मुडी। अगला नंबर प्रश्न है, कलहन की राजतरंगिणी, कलहन की राजतरंगिणी जिसे सही अर्थों में पहला ऐतिहासिक ग्रंथ होने का गौरव प्राप्त है, को किसने आगे लिखा था दोस्तों? तो इसका सही उत्तर होने वाला है ऑप्शन नंबर डी जोनराज एवं श्रीवर ने। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न है, श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राजेंद्र प्रथम, ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर प्रश्न है, तंजोर का वृद्धेश्वर यानी कि राजराजेश्वर मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो किस देवता को समर्पित है दोस्तों? तो देवता शिव को समर्पित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका जो है ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न है, गुर्जरों को किस शासक के पराजित किया था? तो गुर्जरों को किस शासक ने पराजित किया था दोस्तों? तो हर्षवर्धन ने, ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर प्रश्न है, कुंभ मेला को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों हर्षवर्धन को। कुंभ मेला को प्रारंभ करने का श्रेय हर्षवर्धन को दिया जाता है। अगला नंबर प्रश्न है, कानपुर में विद्रोहियों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसे सौंपा था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों नाना साहेब, ऑप्शन नंबर ए। अगला नंबर प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के विरुद्ध जिहाद का प्रचार किसने किया था? तो जिहाद का प्रचार मौलवी अहमद उल्लाह द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा।
थर्टीन नंबर प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन में सिपाहियों के विद्रोह के ठीक पश्चात निम्न में से कौन सी एक घटना घटित हुई थी? तो कौन सी एक घटित घटना हुई थी दोस्तों? अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक बटन जरूर दबा दे दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी होने वाला है। तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों ये हो जाएगा बंगाल में नील किसानों का विद्रोह, option number C. Next question की बात करें, अहमद उल्ला फैजाबादी द्वारा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय किस स्थान पर समांतर सरकार की स्थापना हुई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा फैजाबाद में समांतर सरकार की स्थापना हुई थी। अगला नंबर प्रश्न है, मिलाने वाला है दोस्तों, सूची एक और सूची दो दिया गया है, इन्हें हमें मिलाना है। तो देख सकते हैं दोस्तों, जेम्स आउटमुम, जेम्स आउटमुम क्या हो जाएगा? तो Lucknow, James Outram Lucknow. John Nicholson कहाँ से था? तो जॉन निकलसन के बारे में अगर बात करें दोस्तों तो यह हो जाएगा दिल्ली का था। उसके बाद कॉलिन कैंपबेल कहाँ का था? तो कॉलिन कैंपबेल हो जाएगा दोस्तों कानपुर का। और ह्यूरोज कौन था? झांसी का, ठीक है। ये सब गवर्नर था, ठीक है, अलग अलग जनपद का, ठीक है। सिक्सटीन नंबर प्रश्न की बात करें दोस्तों, सर्वप्रथम मंगल पांडे को यह जानकारी कहाँ हुई कि इनफील्ड राइफल में प्रयुक्त होने वाली कारतूस आपत्तिजनक जानवर की चर्बी से युक्त है? तो यह कहाँ प्रतीत हुई थी दोस्तों? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दमदम में, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न है, किसने विधवा गृह की स्थापना की थी? तो विधवा गृह की स्थापना किसने की थी दोस्तों? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डी के कर्वे द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, किसने ब्रह्मा समाज को एक समस्त भारतीय आंदोलन बना दिया? तो किसने बना दिया? तो केशव चंद्र सेन ने, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद साठ के तहत शपथ ग्रहण करता है। वहीं अनुच्छेद इकसठ के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है। ट्वेंटी नंबर प्रश्न है, राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? तो किसको देता है दोस्तों? तो यह लोकसभा अध्यक्ष को देता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति का कार्य नहीं है? तो राष्ट्रपति का कार्य इनमें से कौन सा नहीं है दोस्तों? तो ये जो देख सकते हैं कि लोकसभा का सत्र बुलाना है ही, लोकसभा का विघटन करना ये भी है, लोकसभा का सत्रावसान करना ये भी है, जबकि किसी सत्र के अंतर्गत लोकसभा की बैठक की आहुति करना ये नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न की बात करें, भारत के राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को प्रथम सत्र के प्रारंभ में कब तक संबोधित करते हैं? तो कब तक संबोधित करते हैं दोस्तों, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो चलते हैं इसके ऑप्शन को हम लोग देख लेते हैं। प्रति कार्य दिवस पर बिल्कुल सही है, प्रति कार्य दिवस पर। लोकसभा के लिए प्रत्येक आम चुनाव के बाद ये भी सही है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी होगा दोस्तों, ए और बी दोनों इसका सही उत्तर होने वाला है।
23 नंबर प्रश्न की बात करें, भारतीय संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का यह कर्तव्य है कि वे निम्नलिखित में से किसको या किनको संसद के पटल पर रखवाए। तो किसको रखवाएगा दोस्तों? तो इसका ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। संघ वित्त आयोग की सिफारिश को बिल्कुल सही है। लोक सेवा समिति के प्रतिवेदन को, तो लोक सेवा समिति के प्रतिवेदन को ये नहीं देता है दोस्तों, ठीक है। नियंत्रण महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन को बिल्कुल सही। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के प्रतिवेदन को ये भी सही। तो एक, तीन और चार इसका सही उत्तर होने वाला है। तो देख सकते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है एक, तीन और चार उत्तर सही है। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी फोर नंबर प्रश्न की बात करें, संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन हेतु उपबंध करा सकता है। तो कब उपबंध करा सकता है दोस्तों? तो अनुच्छेद 160 में उपबंध करा सकता है। अगला नंबर प्रश्न है, राष्ट्रपति की क्षमा आदि की शक्ति एक कैसी शक्ति है? तो ये जो शक्ति है दोस्तों एक न्यायिक शक्ति है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं। तो भारत का राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करते हैं, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही उत्तर होने वाला है। अगला प्रश्न है सत्ताईस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव प्रकरण के लिए सही नहीं है? तो कौन सा सही नहीं है दोस्तों? तो देख सकते हैं, पदस्थ राष्ट्रपति की पदावधि से पूर्व उत्तराधिकारी का चुनाव अवश्य हो जाना चाहिए, बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति अपना पदभार ग्रहण करने की तिथि से पाँच वर्ष तक पद पर रहेंगे, बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति का उत्तराधिकारी आने तक कार्यकाल की समाप्ति पर भी वह पद पर बना रहेगा, ये भी बिल्कुल सही है। यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका गलत उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न की बात करें, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव के लिए चुनाव मंडल के सदस्य होते हैं। तो चुनाव मंडल के कौन-कौन से सदस्य होते हैं दोस्तों? तो यह हो जाएंगे लोकसभा के चुने हुए सदस्य, बिल्कुल सही। राज्यसभा के चुने हुए सदस्य, बिल्कुल सही। राज्य विधानसभा के चुने हुए सदस्य, बिल्कुल सही। यानी कि एक, दो और तीन इसका सही उत्तर होगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही उत्तर होने वाला है। अगला प्रश्न है उनतीस नंबर प्रश्न, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रत्येक एमएलए के वोट का मूल्य अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग होता है, ये बिल्कुल सही है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं इसके ऑप्शन को और देख लेते हैं हम लोग। दूसरा नंबर जो ऑप्शन है, लोकसभा के सदस्यों के वोट का मूल्य राज्यसभा के सदस्यों के वोट के मूल्य से अधिक होता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो एक और दो दोनों यहाँ पर कथन सही है, option number C. Thirty number प्रश्न की बात करें, निम्न में से कौन राष्ट्रपति होने से पूर्व भारत के उपराष्ट्रपति पद पर आसीन नहीं था? देख सकते हैं दोस्तों, आसीन नहीं था पूछ रहा है। तो नीलम संजीव रेड्डी ऐसे व्यक्ति थे जो राष्ट्रपति बनने से पहले उपराष्ट्रपति नहीं थे, जबकि डॉक्टर एस राधाकृष्णन पहले उपराष्ट्रपति फिर राष्ट्रपति, डॉक्टर जाकिर हुसैन पहले उपराष्ट्रपति फिर राष्ट्रपति, आर वेंकटरमन पहले उपराष्ट्रपति फिर राष्ट्रपति बने थे।
नेक्स्ट है थर्टी वन नंबर प्रश्न, कत्था बनाने हेतु किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग होता है? तो किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग होता है दोस्तों? खैर लकड़ी का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन यानी सॉरी दोस्तों किन पहाड़ियों पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं? तो किस पहाड़ी पर पाए जाते हैं? तो नीलगिरी पहाड़ी पर पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर ए। सूची एक और सूची दो यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, इन्हें हमें मिलान करना है। एक तरफ राष्ट्रीय वन अभ्यारण्य है, एक तरफ राज्य है, ठीक है। तो इसे हम लोगों को अच्छी तरह मिलान करना है। सबसे पहले कांगेर घाटी राष्ट्रीय वन, तो कांगेर घाटी जो राष्ट्रीय वन है ये छत्तीसगढ़ में है, बिल्कुल सही है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये नागरहोल जो राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों यह हो जाएगा कर्नाटक में। फिर कुगती वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो कुगती वन्यजीव अभ्यारण्य हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में। वहीं सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ है? तो ये हरियाणा में हो जाएगा, ठीक है। तो अच्छा से रोक के वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। थर्टी फोर नंबर प्रश्न है, भारत के प्रथम तितली उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो तितली उद्यान कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो थर्टी फोर का यहाँ जो सही उत्तर होगा यह हो जाएगा बनरघट्टा जैविक उद्यान Bengaluru, option number A. Next question की बात करें, भारत में सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य जिसे टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो इसका सही उत्तर होने वाला है दोस्तों यह हो जाएगा Nagarjuna, option number C. Next है, निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में पांगखुई वन्यजीव अभ्यारण्य अवस्थित है? तो पांगखुई वन्यजीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, बुक्सा बाग परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बुक्सा बाग जो परियोजना है ये पश्चिम बंगाल में स्थित है, option number D. Next question की बात करें, लाल सागर का उदाहरण कौन सा है? तो लाल सागर का यहाँ जो उदाहरण होने वाला है दोस्तों यह हो जाएगा अक्ष द्रोणी का। क्या हो जाएगा? अक्ष द्रोणी का। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों थर्टी नाइन नंबर प्रश्न की बात करते हैं। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दें और अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर करें। इस क्लास का पीडीएफ पाने के लिए टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लें। Central food technology research institute कहाँ स्थित है? तो थर्टी नाइन का यहाँ जो सही उत्तर होगा दोस्तों यह मैसूर में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, आंकरेश्वर परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक का संबंध है? तो फोर्टी का जो यहाँ पर सही उत्तर होगा दोस्तों यह हो जाएगा Narmada, option number B. Next है, भारत की सिंचाई क्षमता का सर्वाधिक भाग पूरा होता है। तो सर्वाधिक भाग पूरा कहाँ होता है दोस्तों? तो लघु परियोजनाओं से पूरा होता है, ऑप्शन नंबर सी। अति विवादित बभली प्रोजेक्ट, अति विवादित बभली प्रोजेक्ट निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों महाराष्ट्र में यह है बभली प्रोजेक्ट। 43 नंबर प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक यूरेनियम उत्पादन करने वाला देश है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों Kazakhstan, option number A.
अपने प्राकृतिक परिवेश में वन्य जीव के लिए कानूनी तौर पर आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नेशनल पार्क, जिसे राष्ट्रीय उद्यान भी कहते हैं। जीवन को किसी भी रूप में धारित करने वाला स्थल क्या कहलाता है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों जीवमंडल। अर्थशास्त्र में संतुलन का अर्थ क्या है? तो अर्थशास्त्र में संतुलन का अर्थ बराबर शेष है, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किसको वास्तविक मजदूरी यानी कि वेतन का प्रमुख निर्धारण कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, मुद्रा की क्रय शक्ति। मुद्रास्फीति के समय के दौरान कर की दरों में निम्नलिखित में से क्या होगा? तो कर की दरों में क्या होगा दोस्तों? तो कर के दरों में वृद्धि हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किसको राष्ट्र ऋण नहीं माना जाता है? तो राष्ट्र ऋण किसे नहीं माना जाता है? तो राष्ट्र बचत पात्र को राष्ट्र ऋण नहीं माना जाता है। पचासवां नंबर प्रश्न है, किसने ग्रामीण निर्धनता उन्मूलन के लिए पूरा मॉडल अपनाने का समर्थन किया था? तो पूरा मॉडल किसने अपनाया था दोस्तों? तो देख लेते हैं इसका सही उत्तर जो होने वाला है यह हो जाएगा पूरा मॉडल अपनाया था एपीजे अब्दुल कलाम ने। पूरा मॉडल एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा अपनाया गया था। 51 नंबर प्रश्न की बात करें, वृष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र शब्दों का निर्माण किसने किया था? तो काफी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है। तो रेगनार फ्रिक, रेगनार फ्रिक को ही सर्वप्रथम अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, निम्न में से कौन सा आर्थिकेतर वस्तु का उदाहरण है? तो 52 का यहाँ जो सही उत्तर होगा दोस्तों यह हो जाएगा माता की सेवा, ऑप्शन नंबर सी। 53 नंबर प्रश्न है, डॉक्टर एस राधाकृष्णन निम्नलिखित में से किन वस्तुओं से, सॉरी दोस्तों किन पुस्तकों से संबंधित है? तो 53 का यहाँ जो सही उत्तर होगा दोस्तों यह हो जाएगा an an ideal view of life, बिल्कुल सही है। उसके बाद हिंदू व्यू ऑफ लाइफ, एक और चार इसका सही उत्तर है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होने वाला है। 54 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सार्क का सदस्य नहीं है? सार्क का सदस्य इनमें से कौन सा नहीं है दोस्तों? म्यांमार जो है सार्क का सदस्य नहीं है। सार्क का मुख्यालय काठमांडू नेपाल में है, यह भी हमें याद रखना है। निम्न में से किस संघ के प्राणी में खुला परिवहन तंत्र पाया जाता है? तो खुला परिवहन तंत्र किसमें पाया जाता है दोस्तों? इसका सही उत्तर हो जाएगा आर्थ्रोपोडा में, ऑप्शन नंबर बी। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो हम लोगों को विचार करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट इस तरह का प्रश्न होता है दोस्तों, और सही कथन का चयन करना है। तो देख सकते हैं दोस्तों कि रक्त में ग्लूकोज की मात्रा 80 से 120 mg या 100 ml हेतित होता है, बिल्कुल सही है। रक्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा 150 से 200 mg या 100 ml होता है, बिल्कुल सही है। रक्त में यूरिया की मात्रा 18 से 38 mg होता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो तीनों का तीनों कथन यहाँ पर सही है, ऑप्शन नंबर डी सभी कथन सत्य हैं।
57 नंबर प्रश्न है, यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ए बी है और दूसरे का ओ है, दूसरे का ओ है तो उनके बच्चों का संभावित रक्त क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए और बी दोनों होने की संभावना है। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है दोस्तों? तो रक्त का शुद्धिकरण होता है फेफड़ों में, यकृत में, किडनी में, सभी में, ऑप्शन नंबर डी। किसके मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? तो किसकी मौजूदगी के कारण? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों हेपिरिन नामक प्रोटीन के कारण शरीर के भीतर रक्त नहीं जमता है। साठवां नंबर प्रश्न है, संतानों की भ्रूण अवस्था में माता की गर्भाशय के अंदर ही रक्त का थक्का बनाने से मृत्यु हो जाती है। इस रोग को एरिथ्रोब्लास्टियस फीटोलिसस कहा जाता है। इसका कारण क्या है? तो इसका कारण हमें बताना है दोस्तों, इसका कारण क्या है? इसका जो सही उत्तर होगा यह हो जाएगा पिता का आर एच प्लस फैक्टर तथा माता का R H minus factor, option number D. अगला प्रश्न है, जाइलम में जल का परिवहन की दिशा क्या होती है? तो जाइलम में जल का परिवहन की दिशा जड़ से तना की ओर होती है, ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर प्रश्न है, शिराओं में रक्त का परिवहन किस दिशा में होता है? तो शिराओं में रक्त का जो परिवहन होता है यह शरीर के विभिन्न अंगों से हृदय की ओर होता है। एलर्जी युक्त प्रतिक्रियाओं में किस रक्त का कण की संख्या बढ़ जाती है? तो 63 का सही उत्तर हो जाएगा एसिडोफिल, ऑप्शन नंबर ए। स्वस्थ मानव के शरीर में रक्त की कुल मात्रा कितनी होती है? तो शरीर के वजन का सात परसेंट। सरल आवर्त सारणी गति के वस्तु का वेग और त्वरण के बीच कालांतर होता है, तो कालांतर कितना होता है दोस्तों? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नब्बे डिग्री, ऑप्शन नंबर बी। सरल लोलक का आवर्तकाल कितना होता है दोस्तों? तो सरल लोलक का जो आवर्तकाल होता है ये विषुवत रेखा से अधिक ध्रुवों पर होता है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होने वाला है। नेक्स्ट है, एक सरल लोलक ऊपर जाते हुए लिफ्ट में है, इसका दोलन क्या होगा? तो इसका दोलन क्या होगा दोस्तों? तो इसका दोलन बढ़ेगा, ऑप्शन नंबर ए। एक लड़की झूले पर बैठी है, यदि वह खड़ी हो जाए तो झूलने का दोलन काल क्या होगा? तो झूलने का जो दोलन काल है दोस्तों यह घट जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। सरल आवर्त गति में किसी कण के लिए मध्यमान स्थान पर होता है, तो मध्यमान स्थान पर क्या होता है दोस्तों? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा महत्तम गति ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरल लोलक का आवर्तकाल दिया जाता है, तो सरल लोलक का जो आवर्तकाल दिया जाता है टी बराबर टू पाई रूट एल बटे जी। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा गया है।
सेवेंटी वन नंबर प्रश्न है, सभी गैसों शून्य आयतन प्राप्त करते हैं जब तापक्रम क्या होगा? तो जब तापक्रम माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होगा, ऑप्शन नंबर सी। जब तापमान माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होगा तब सभी गैसें शून्य आयतन बनाएगी। सेवेंटी टू नंबर प्रश्न है, किसी कमरे के एक कोने में इत्र की खुली शीशी रख देने से क्या होगा? तो सेवेंटी टू का जो यहाँ पर सही उत्तर होगा दोस्तों, इसे हम लोग देख लेते हैं। तो उसकी खुशबू कमरे में सभी भाग में फैल जाती है, ऐसा किस कारण से होता है? तो ऐसा होने का कारण है विसरण, ऑप्शन नंबर सी। आदर्श गैस की ऊर्जा निर्भर करती है, तो आदर्श गैस जो होता है दोस्तों, इसकी जो ऊर्जा निर्भर करती है यह मोलों की संख्या पर निर्भर करती है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही उत्तर होने वाला है। सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न है, किसी गैस के दबाने संपीड़न करने पर क्या होगा? तो क्या होगा दोस्तों, तब गैस दाब तथा तापमान दोनों बढ़ जाते हैं। तब गैस के दाब तथा तापमान दोनों बढ़ जाते हैं जब गैस को संपीड़ित करते हैं अर्थात दबाते हैं। नेक्स्ट है, वायु से हल्की गैस कौन सी है? तो वायु से हल्की गैस की बात करें तो अमोनिया है, ऑप्शन नंबर बी। एक गैस का वाष्प घनत्व चौदह है, उसके अणु का भार क्या होगा? तो उसके अणु का जो भार होगा दोस्तों यह अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। नेक्स्ट है, गैसों के विसरण का नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो गैसों का विसरण का नियम ग्राहम ने दिया था, ऑप्शन नंबर डी। 78 नंबर प्रश्न की बात करें, वास्तविक गैस किन परिस्थितियों में आदर्श गैस का व्यवहार करती है? तो 78 का जो यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों यह हो जाएगा निम्न दाब एवं उच्च ताप पर। कौन सा कारक किसी स्थान की वनस्पति निर्धारित करता है? तो 79 का जो यहाँ सही उत्तर होगा दोस्तों वर्षा, ऑप्शन नंबर बी। आज का जीके जीएस का अंतिम नंबर प्रश्न है, भारत में जल प्रदूषण नियंत्रण कानून कब लागू हुआ? तो भारत में जल प्रदूषण नियंत्रण कानून 1974 में लागू हुआ। अभी हम लोगों ने Gyan Bindu gs academy का बिहार दरोगा के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर आठ देखा। टोटल 80 जीके और साइंस के प्रश्न हम लोगों ने देखे। से जो प्रश्न है दोस्तों वो मैथ के प्रश्न हैं, उन्हें अगर आपका सोल्यूशन चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लें। Telegram channel master ji info पर आप जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जरूर देख लें। आशा करता हूं कि आज का ये क्लास आपको अच्छा लगा होगा। क्लास अगर अच्छा लगा होगा दोस्तों तो एक लाइक, एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।